Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग 24 फरवरी 2023 यानी कि आज के मुख्य करंट अफेयर्स को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग इस आज की तारीख के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हो सबके हो सकते हैं उन सबको विद डिटेल पढ़ने वाले हैं, यानी कि यदि उनसे रिलेटेड अगर कोई और क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ जाता है तो उसको भी आप कवर सक, कर सकें। फ्रेंड्स, यदि आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें तो वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, असम के नए राज्यपाल कौन बने हैं? A Gulab Chand Kataria, B C P Radhakrishnan, C Shiv Prasad Shiv Pratap Shukla और डी लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Gulab Chand Kataria. Gulab Chand Kataria हाल ही में असम के नए राज्यपाल बने हैं। इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं पढ़ लेते हैं। असम की जो राजधानी है वो दिसपुर है। असम के मुख्यमंत्री का नाम है हिमंत विश्व शर्मा और असम के जो गवर्नर हैं अभी अभी बताया था गुलाब चंद कटारिया हो गए। गुवाहाटी असम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं एन कोटेश्वर सिंह कार्यवाहक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर टू है, भारत ने पहली बार किस देश के साथ real time payment system linkage सुविधा शुरू की है? A Malaysia, B Bhutan, C Nepal, D Singapore. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सिंगापुर के साथ में। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इस पहल में भारत के यूपीआई और सिंगापुर के पे नाउ के बीच क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी शुरू की जाएगी। इस सुविधा के माध्यम से भारतीय उपयोगकर्ता एक दिन में अधिकतम साठ हज़ार रुपये करीब एक हज़ार सिंगापुर डॉलर तत्काल भेज सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत के का पहला हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया गया है? A Vijayawada Andhra Pradesh, B Kevadia Gujarat, C Thiruvananthapuram Kerala, D Pattipulam Tamil Nadu. तो इसका राइट आंसर है option number D Pattipulam Tamil Nadu से भारत का पहला हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इस रॉकेट का उपयोग मौसम, वायुमंडलीय स्थितियों और विकिरणों के अनुसंधान के लिए किया जा सकता है। हाइब्रिड रॉकेट क्या है? तो यह एक द्विप्रणोदक रॉकेट इंजन है जो प्रणोदकों का उपयोग करता है जो दो अलग-अलग अवस्थाओं में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व चिंतन दिवस 2023 वर्ल्ड थिंकिंग डे 2023 कब मनाया गया है? ए 22 फरवरी, बी 25 फरवरी, सी 23 फरवरी, डी 20 फरवरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 22 फरवरी को। 22 फरवरी को वर्ल्ड थिंकिंग डे 2023 मनाया गया है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, यह दिवस दुनिया भर में साथी भाइयों और बहनों के बारे में सोचने, उनकी चिंताओं को दूर करने और मार्गदर्शन के सही अर्थ को समझने के लिए मनाया जाता है। 2023 में जो इसकी थीम है वो है our planet our peaceful future. Next question है हमारा, टेनिस टूर्नामेंट अर्जेंटीना ओपन 2023 में पुरुष का खिताब किसने जीता है? A Carlos Alcaraz Spain, B Casper Ruud Norway, C Rafael Nadal Spain, D Novak जोकोविच सर्बिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Carlos Alcaraz ने जीता है, जो कि स्पेन के हैं। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पुरुष युगल में सिमोन बोलेली और फैबियो फोगनिनी इटली ने ये खिताब जीता है। और ये कौन सा संस्करण था? तो ये छब्बीसवां संस्करण था। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताज महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? A Dwarka New Delhi, B Dehradun Uttarakhand, C Rajasthan Jaipur, D Agra Uttar Pradesh. तो ताज महोत्सव 2023 का जो आयोजन हुआ है वो हुआ है उत्तर प्रदेश के आगरा में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। और ताज महोत्सव 2023 की जो थीम थी वो थी विश्व बंधुत्व थीम। थीम का क्या नाम था? विश्व बंधुत्व। ऑप्शन नंबर हमारा जो डी है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian telephone industries limited ITI limited के नए सीएमडी कौन बने हैं? A Shamsher Singh, B Gaurav Dwivedi, C Rajesh Rai, D Atul Chakraborty. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Rajesh Rai. Rajesh Rai हाल ही में इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज लिमिटेड के नए सीएमडी बने हैं। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज लिमिटेड, इसकी जो फुल फॉर्म है किसकी? I L I T I limited, Indian telephone industry limited की। ठीक है फ्रेंड, इससे रिलेटेड इसकी जो स्थापना हुई थी तो वो हुई थी 12 अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस में। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो मुख्यालय है इसका बंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? A Jaipur, B Port Blair, C Bengaluru Karnataka, D Lucknow Uttar Pradesh. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A Jaipur Rajasthan में। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस 2023 का जो की जो थीम रही है वो रही है railway security strategy responses and vision for the future. Next question है, इसरो ने चंद्रमा पर तीसरे मिशन चंद्रयान थ्री के lander E M I E M C का सफलतापूर्वक परीक्षण पूरा किया है। इस मिशन को किस रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया जाएगा? A P S L V M K three, B A S L V M K three, C A S L G S L V M K three और डी है G S L V M K two. तो इसका right answer option number C हो जाएगा G S L V M K three. Important points क्या क्या हैं इसके? G S L V M K three जो है वो है geosynchronous satellite launch vehicle mark third, इसकी जो फुल फॉर्म है ये है। और E M I E M C की फुल फॉर्म है electromagnetic interference electromagnetic compatibility. Option जो इसका आ, क्या बोलते हैं इसको, इसकी जो फुल फॉर्म है वो ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश ने 400 मीटर ऊंची मुकाम मुकाब नामक indoor super city mega project शुरू करने की घोषणा की है? A Saudi Arab, B Oman, C Germany, D Israel. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सऊदी अरब ने। नेक्स्ट है, वर्षा जल के अधिकतम प्रयोग के लिए सुजलाम सुफलाम जल अभियान का छठवां संस्करण किस राज्य में शुरू हुआ है? A Madhya Pradesh, B Gujarat, C Jharkhand, D Rajasthan. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गुजरात राज्य में। जो वर्षा जल के अधिकतम उपयोग के लिए सुजलाम सुफलाम जल अभियान की शुरुआत हुई है तो उसका जो छठा छठा संस्करण हुआ है वो हुआ है शुरू गुजरात राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship 2023 में भारत ने पहली बार कौन सा पदक जीता है? ए स्वर्ण पदक, बी रजत पदक, सी कांस्य पदक, डी कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कांस्य पदक। दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship 2023 में भारत ने कांस्य पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवहन के नियमों का उल्लंघन करने के कारण किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने ओला, उबर और रैपिडो बाइक टैक्सी सेवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है? A Chandigarh, B Delhi, C Goa, D Jammu Kashmir. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दिल्ली राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट माउंट एवरेस्ट पर दुनिया के सबसे ऊंचे मौसम स्टेशन का पुनर्निर्माण किया गया है। इस मौसम स्टेशन की ऊंचाई कितनी है? ए आठ हज़ार आठ सौ चालीस मीटर, बी आठ हज़ार आठ सौ दस मीटर, सी आठ हज़ार आठ सौ मीटर, डी आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर। तो इसका right answer option number B हो जाएगा आठ हज़ार आठ सौ दस मीटर। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अमेरिका की नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी के विशेषज्ञ दल ने माउंट एवरेस्ट पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम केंद्र मई 2022 में स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए भारत ने किस देश के साथ मैत्री सांस्कृतिक साझेदारी की है? ए ऑस्ट्रेलिया, बी पुर्त इंडोनेशिया, सी पुर्तगाल, डी दक्षिण अफ्रीका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऑस्ट्रेलिया। सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए भारत ने ऑस्ट्रेलिया के साथ मैत्री सांस्कृतिक साझेदारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स। ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड, यह ओशिनिया में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है और दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश है। प्रधानमंत्री हैं ऑस्ट्रेलिया के एंथोनी अल्बनीस, राजधानी है कैनबरा और जनसंख्या है ऑस्ट्रेलिया की दो पॉइंट सत्तावन करोड़। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने फैसलों को क्षेत्रीय भाषा मलयालम में प्रकाशित करने वाला भारत का पहला हाईकोर्ट कौन सा बना है? A Tamil Nadu high court, B Kerala high court, C Andhra Pradesh high court, D Karnataka high court. तो इसका right answer option number B हो जाएगा, केरल हाई कोर्ट। केरल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं? तो केरल की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1956 में। केरल उच्च न्यायालय की जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? 1956 में हुई थी। और उसकी जो मुख्य पीठ है वो कोची में है। राज्य क्षेत्रीय अधिकारिता केरल और लक्षद्वीप है। और जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो हैं एस मणि कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पहली बार मालाबार बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? A Australia, B Japan, C Bharat, D America. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Australia. Australia पहली बार मालाबार बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास 2023 की मेजबानी करेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स, यह एक बहुपक्षीय वॉर गेम नौसैनिक अभ्यास है जिसे उन्नीस सौ बानवे में शुरू किया गया था। पहले भारत और अमेरिका की नौसेनाओं के बीच एक द्विपक्षीय अभ्यास के रूप में शुरू हुआ था। बाद में इसमें जापान और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हुए और इसका जो संस्करण था अभी वो था सत्ताईसवां संस्करण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बारह you to business forum 2023 के पहले सम्मेलन कहाँ का आयोजन कहाँ हुआ है? A Madhya Pradesh Bharat, B Abu Abu Dhabi UAE, C New York America, D Jerusalem Israel. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अबू धाबी यूएई में हुआ था, हुआ है। नेक्स्ट है हमारा, इससे इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हैं बारह you to का मतलब है India, Israel, U E A E U S. इसे पश्चिम एशियाई क्वाड भी कहा जाता है। बारह you to का you to का गठन अक्टूबर 2021 में अब्राहम एकॉर्ड समझौते के बाद समुद्री सुरक्षा, आधारभूत संरचना और परिवहन से संबंधित मुद्दों को संबोधित करने के लिए किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व शांति और समझ दिवस 2023 कब मनाया गया है? ए 24 फरवरी को, बी 22 फरवरी को, सी 23 फरवरी को, डी 21 फरवरी को। तो विश्व शांति और समझ दिवस 2023 मनाया गया है फ्रेंड्स 23 फरवरी को। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसको मनाने का जो उद्देश्य है फ्रेंड्स वो क्या है? इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है विश्व शांति को बनाए रखने के लिए समझ और सद्भावना पर जोर देना। और मोटो क्या है? सर्विस एवं सेल्फ है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि इसका जो थीम है वो है service above self. Next question है, सकल घरेलू जलवायु जोखिम रैंकिंग 2023 में भारत के कितने राज्य दुनिया के 50 सबसे अधिक जोखिम वाले राज्यों में शामिल किए गए हैं? ए चार, बी नौ, सी छः, डी आठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नौ। सकल घरेलू जलवायु जोखिम रैंकिंग 2023 में भारत के नौ राज्य दुनिया के 50 सबसे अधिक जोखिम वाले राज्यों में शामिल किए गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं इसके? Cross dependency initiative XDI की सकल घरेलू जलवायु जोखिम रैंकिंग में दुनिया के 50 सबसे अधिक जोखिम वाले राज्यों में नौ राज्य कौन कौन से हैं फ्रेंड्स? पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु, गुजरात, केरल और असम शामिल हैं। ये नौ के नौ राज्य शामिल हैं इसमें। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2050 तक अपने भौतिक बुनियादी ढांचे हेतु उच्चतम जलवायु जोखिम का सामना करने वाले 50 प्रांतों में से अधिकांश 80 प्रतिशत चीन, अमेरिका और भारत में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसानों के लिए भारत का पहला एग्री चैटबॉट अमा कृषाई किसने लॉन्च किया है? ए गणेशी लाल ओडिशा के राज्यपाल, बी रमेश बैस महाराष्ट्र के राज्यपाल, सी फागू चौहान मेघालय के राज्यपाल, डी एल गणेशन नागालैंड के राज्यपाल। तो इसका राइट आंसर है option number A Ganeshi Lal Odisha के राज्यपाल। किसानों के लिए भारत का पहला एग्री चैटबॉट अमा कृषाई लॉन्च किया गया है गणेशी लाल ओडिशा के राज्यपाल के द्वारा। नेक्स्ट है, Modi shaping a global order in flux नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? A Arvind Mandloi, B S Jaishankar, C Salman Rushdie, D Joy Bhattacharya. तो इसका राइट आंसर है option number B S Jaishankar. Modi shaping a global order in flux नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एस जयशंकर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? A Vignesh N R Tamil Nadu, B Pranav Anand Bengaluru, C Rahul Srivastava Telangana, D Bharat Subramaniam Tamil Nadu. तो भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं तमिलनाडु के Vignesh N R. Option number A इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Philips domestic appliances appliances company ने अपना नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया है? A RailTel, B Versuni, C Aqua, D Collins. तो इसका राइट आंसर है option number B Versuni. Philips domestic appliances company ने अपना नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया है फ्रेंड्स? बरसुनी कर दिया है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। फिलिप्स से रिलेटेड फिलिप्स की जो स्थापना हुई है वो हुई अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, मुख्यालय है नीदरलैंड में, और इसके जो सीईओ हैं सीईओ हैं वो हैं जेराल्ड क्लेस्ट क्लेस्ट क्लेस्टरली। कौन है फ्रेंड्स? जेराल्ड क्लेस्टरली इसके सीईओ हैं। किसके हैं फ्रेंड्स? फिलिप्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म प्रगति के इकतालीसवें संस्करण की बैठक की अध्यक्षता किसने की है? ए अमित शाह केंद्रीय गृह मंत्री, बी नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री, सी जगदीप धनखड़ उपराष्ट्रपति, डी पीयूष गोयल वाणिज्य मंत्री। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नरेंद्र नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म प्रगति के इकतालीसवें संस्करण की बैठक की अध्यक्षता की है। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं? प्रगति की फुल फॉर्म है proactive governance and timely implementation the win. इस बैठक का उद्देश्य आम जन की शिकायतों का समाधान करना, साथ ही केंद्र व राज्य सरकारों के महत्वपूर्ण कार्यक्रमों व परियोजनाओं की निगरानी और समीक्षा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस भारतीय शिक्षाविद और सामाजिक कार्यकर्ता को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया है? A doctor Kumar Vishwas, B doctor Mahendra Mishra, C Kiran Sharma, D doctor Ravi Prakash. तो इसका राइट आंसर है option number B doctor Mahendra Mishra को बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारतीय शिक्षाविद और सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, डॉक्टर महेंद्र मिश्रा ओडिशा में स्वदेशी भाषाओं के प्रचार के लिए एक भारतीय शिक्षाविद और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार यूनेस्को द्वारा 2021 में स्थापित किया गया था। यह पुरस्कार मातृभाषाओं के संरक्षण, पुनरुद्धार और विकास की में असाधारण योगदान के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भवती महिलाओं व शिशुओं का विकास सुनिश्चित करने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने के ने लिए सुपोषित माँ अभियान के नए चरण का शुभारंभ किया है। यह अभियान कब शुरू हुआ था? एक मार्च 2022, बी है 31 मार्च 2021, सी 1 मार्च 2020, डी 31 मार्च 2020। तो इस अभियान की शुरुआत हुई थी 1 मार्च 2020 को। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सुशोभित सुपोषित माँ अभियान के बारे में। इस अभियान का उद्देश्य है गर्भवती महिलाओं, माताओं और बच्चों को पर्याप्त पोषण और उनका संपूर्ण विकास सुनिश्चित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Doctor A P J Abdul Kalam life time achievement award 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? A Bidyut Baran Mahto, B Adhir Ranjan Chowdhury, C T K Rangarajan, D doctor Sukanta Majumdar. तो इसका राइट आंसर है option number C T K Rangarajan को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 150 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बन गई हैं? A Harmanpreet Kaur Bharat, B Heather Knight England, C Suzie Bates New Zealand, D Nat Sciver England. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B A Harmanpreet Kaur Bharat. Bharat की हरमनप्रीत कौर 150 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर बन गई हैं। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हरमनप्रीत कौर ने विश्व रिकॉर्ड बनाया है। वह पुरुष और महिला दोनों क्रिकेट को मिलाकर 150 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले खेलने वाली पहली क्रिकेटर बनी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्काउट दिवस 2023 कब मनाया गया है? ए 24 फरवरी, बी 22 फरवरी, सी 23 फरवरी, डी 20 फरवरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 22 फरवरी को। विश्व स्काउट दिवस 2023 कब मनाया गया है? 22 फरवरी को मनाया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, यह दिवस स्काउटिंग के संस्थापक रॉबर्ट बेडेन पावेल और उनकी पत्नी ओलिव बेडेन पॉवेल की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और इस दिवस की जो थीम है 2023 की वो है our world our equal future the environment and gender equality. Friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।